Assam में जो NRC की ऑर्डर हुई है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की, इसका CAA से कोई लेन देन नहीं है।
हम्म। हम्म।
आसाम नहीं, देश के हर हिस्से में CAA लागू होगा। सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के राज्य जहां पर दो प्रकार के विशेषाधिकार उनको दिए गए हैं, वो विशेषा विशेषाधिकार के तहत जो राज्य आते हैं उनको ही CAA नहीं होगा।
हम्म।
एक इनर लाइन परमिट का प्रोविजन है और संविधान की छठी अनुसूची में शामिल जनजातीय क्षेत्र है, सिक्स शेड्यूल।
हाँ। हाँ, वो जो सिक्स शेड्यूल, जो सिक्स शेड्यूल में वो असम के कुछ, सॉरी, जम्मू कश्मीर के कुछ इलाके, राजस्थान के कुछ इलाके, हिमाचल के कुछ इलाके आते हैं उसमें।
नहीं,
तो हाँ, हाँ, पर लोग नहीं जानते ना, क्योंकि कुछ साल वो यहाँ हैं, कुछ साल, और जो ट्राइबल इलाके हैं उनका जो कॉम्पोजिशन है वो बदलेगा नहीं CAA की वजह से, हाँ,
वहाँ वहाँ नहीं लागू होगा, बाकी सब जगह लागू हो जाएगा। जरा भी नहीं बदलेगा। ट्राइबल कॉम्पोजिशन और उनके अधिकार को हम जरा भी डाइल्यूट नहीं कर रहे हैं।
हाँ,
हमने एक्ट में ही प्रोविजन कर दिया है कि जहां पर भी इनर लाइन परमिट है और जहां संविधान की छठी सूची में जो क्षेत्र शामिल किए गए हैं, इन पर वहां पर CAA नहीं लागू होगा और वहां के एड्रेस वाला एप्लीकेशन भी ऐप में अपलोड ही नहीं होता है, तो लागू होने का सवाल ही नहीं आता है।
हाँ, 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 हाँ।
और एक्ट में ही प्रोविजन है, मगर हमने एप्लीकेशन में भी वो एरिया को एक्सक्लूड कर दिया है। कोई अप्लाई करेगा भी वो वहां से तो नहीं, ऐप ही नहीं खुलेगा,
पर वो कहीं और जाके अप्लाई कर सकता है ना?
तो वो भारत के नागरिक तो बन ही सकते हैं।
हाँ, अच्छा, ओके। अ,
वो वो संविधान की छठी अनुसूची में सुरक्षित क्षेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते, इनर लाइन परमिट से सुरक्षित क्षेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते, वो भारत के नागरिक बन ही सकते हैं। असम में जो NRC की ऑर्डर हुई है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की, इसका CAA से कोई लेन देन नहीं है।
हम्म, हम्म,
आसाम नहीं, देश के हर हिस्से में CAA लागू होगा। सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के राज्य जहां पर दो प्रकार के विशेषाधिकार उनको दिए गए हैं, वो विशेषा विशेषाधिकार के तहत जो राज्य आते हैं उनको ही CAA नहीं होगा।
हम्म,
एक इनर लाइन परमिट का प्रोविजन है और संविधान की छठी अनुसूची में शामिल जनजातीय क्षेत्र है, सिक्स शेड्यूल।
हाँ, हाँ, वो जो सिक्स शेड्यूल, जो सिक्स शेड्यूल में वो असम के कुछ, सॉरी, जम्मू कश्मीर के कुछ इलाके, राजस्थान के कुछ इलाके, हिमाचल के कुछ इलाके आते हैं उसमें।
नहीं,
तो हाँ, हाँ, पर लोग नहीं जानते ना, क्योंकि कुछ साल वो यहाँ हैं, कुछ साल, और जो ट्राइबल इलाके हैं उनका जो कॉम्पोजिशन है वो बदलेगा नहीं CAA की वजह से, हाँ,
वहाँ वहाँ नहीं लागू होगा, बाकी सब जगह लागू हो जाएगा। जरा भी नहीं बदलेगा। ट्राइबल कॉम्पोजिशन और उनके अधिकार को हम जरा भी डाइल्यूट नहीं कर रहे हैं।
हाँ,
हमने एक्ट में ही प्रोविजन कर दिया है कि जहां पर भी इनर लाइन परमिट है और जहां संविधान की छठी सूची में जो क्षेत्र शामिल किए गए हैं, इन पर वहां पर CAA नहीं लागू होगा और वहां के एड्रेस वाला एप्लीकेशन भी ऐप में अपलोड ही नहीं होता है, तो लागू होने का सवाल ही नहीं आता है।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
और एक्ट में ही प्रोविजन है, मगर हमने एप्लीकेशन में भी वो एरिया को एक्सक्लूड कर दिया है। कोई अप्लाई करेगा भी वो वहां से तो नहीं, ऐप ही नहीं खुलेगा,
पर वो कहीं और जाके अप्लाई कर सकता है ना?
तो वो भारत के नागरिक तो बन ही सकते हैं।
हाँ, अच्छा, ओके। अ,
वो, वो संविधान की छठी अनुसूची में सुरक्षित क्षेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते, इनर लाइन परमिट से सुरक्षित क्षेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते, वो भारत के नागरिक बन ही सकते हैं।